Good afternoon guys, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल TechByte में। तो आज का वीडियो Network Devices के ऊपर है, ठीक है। नेटवर्क में हमारे कितने टाइप के devices होते हैं उसके ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। तो मेरा नाम है नयनजीत सिंह, आप देख रहे हैं TechByte। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बात करूं कि Network Devices कितने टाइप्स के हमारे नेटवर्क में होते हैं, ठीक है। तो there are multiple devices in our network, ठीक है। तो सबसे पहले मैं device की बात करूंगा, वो है हमारा Switch. तो Switch क्या है हमारा, एक switch is a layer two device, it is use to connect different devices to each other. मतलब Switch हमारा एक Layer 2 device है, इसको हम Layer 2 devices क्यों बोलते हैं ये आने वाले वीडियोस में हम डिस्कस करेंगे जब हम OSI Model के ऊपर बात करेंगे, ठीक है। तो Switch क्या है, एक Layer 2 device है जो कि आपके डिफरेंट devices को कनेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। And it forward the frame based on destination MAC address. अब इसका मतलब है कि जो हमारा Switch है वो आपके फ्रेम, ध्यान रखना यहाँ पे पैकेट्स नहीं फ्रेम की बात कर रहे हैं। और अभी फ्रेम क्या होता है, आने वाले वीडियोस के अंदर जब हम OSI Model पढ़ेंगे तब हम वहाँ पे हम फ्रेम, Layer 2, Layer 3, ये कुछ टर्म्स होते हैं, ये क्या होता है हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। जस्ट अभी आपको ये माइंड में रखना है कि Switch जो होता है वो हमारा एक Layer 2 device होता है और ये क्या फॉरवर्ड करता है, फ्रेम फॉरवर्ड करता है, ठीक है। अब जो फॉरवर्ड जो फ्रेम, फ्रेम को जो फॉरवर्ड करता है ये based on destination MAC address. Switch जो है हमारा वो MAC address के बेसिस पे डिसीजन लेता है, ठीक है। MAC address table I think आप लोगों को पता होगा MAC address क्या होता है, ठीक है। अगर नहीं पता है तो आप इस वीडियो के साथ बने रहिए, आने वाले वीडियोस में आपको MAC address के बारे में भी पता लगेगा कि MAC address क्या होता है, IP address क्या होता है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो Switch का क्या काम होता है कि वो आपके फ्रेम को फॉरवर्ड करता है based on the destination MAC address, ठीक है। वो destination MAC address के बेसिस पे डिसीजन लेता है, ठीक है। And switch maintain the MAC address table. अब Switch क्या करता है, MAC address Table को मेंटेन करता है। MAC address Table क्या होता है, ठीक है, इसको किस तरीके से हम लोग मेंटेन कर सकते हैं, किस तरह से हम लोग इसको मैनिपुलेट कर सकते हैं, ये आने वाले वीडियो में हम सीखेंगे, ठीक है। तो वही सेम चीज़ है कि switch maintain the MAC address table to take the decision how to forward the frame to the destination. मतलब किसी destination पे अगर कोई फ्रेम को फॉरवर्ड करना है तो उस फ्रेम को फॉरवर्ड करने के लिए वो MAC address Table की हेल्प लेता है, ठीक है, Switch. तो इसके अंदर वो अपनी कुछ एंट्रीज रखता है, उसके एंट्रीज के बेसिस पे ही वो डिसीजन लेता है। अब it is works on data link layer of the OSI model. तो जो Switch है वो हमारे OSI Model के Data Link Layer के ऊपर काम करता है, ठीक है। It is works on OSI It is works on layer, sorry, it is works on data link layer of the OSI model, ठीक है। अब हमारे यहाँ पे Switch के कुछ टाइप्स होते हैं आपको, अ, Layer 2 स्विचेस और Layer 3 स्विचेस। इसको हम लोग also called L two switch भी बोलते हैं। Layer 2 Switch को हम L टू Switch भी बोलते हैं और लेयर 3 को हम एल थ्री Switch भी बोलते हैं, ठीक है। अब आने वाले जब हम Switch को, अ, जब हमारा स्विचिंग का पार्ट चलेगा, जब हम स्विचिंग करेंगे आने वाले टाइम में, तो वहाँ पे हम Switch को और इन डिटेल में हम लोग सीखेंगे। अभी हम जस्ट क्या कर रहे हैं, हम लोग Network Devices के, के ओवरव्यू के ऊपर बात कर रहे हैं कि Switch क्या होता है और उसके कुछ की टर्म्स होते हैं, क्या-क्या होते हैं, उसके ऊपर हम आज बात कर रहे हैं, ठीक है। आने वाले टाइम में हम Switch को इन डिटेल में किस तरीके से वो मैक डिसीजन, किस तरीके से वो आपका डिसीजन लेता है, किस तरह से फ्रेम को फॉरवर्ड करता है, ये आने वाले वीडियो में हम लोग सीखेंगे, ठीक है। <coughs> सॉरी, नेक्स्ट जो device है हमारा वो है Router, ठीक है। तो Router क्या है, it is a layer 3 device. Switch हमारा Layer 2 device होता है, लेकिन Router हमारा क्या होता है, Layer 3 device होता है। इट फॉरवर्ड द पैकेट्स, ध्यान रखना ये पैकेट्स फॉरवर्ड करता है और Switch हमारा क्या फॉरवर्ड करता है, फ्रेम फॉरवर्ड करता है। आने वाले टाइम में हम लोग बात करेंगे कि फ्रेम क्या होता है, पैकेट्स क्या होता है, ठीक है। क्या हम Router जो, जो पैकेट, Router पैकेट क्यों फॉरवर्ड करता, फ्रेम क्यों नहीं फॉरवर्ड करता, तो ये आने वाले टाइम में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो Router क्या है, it is a layer 3 device. Router क्या है, it is a layer 3 device. It forward the packet based on the destination IP address. ध्यान रखना कि जो Switch है वो MAC address के बेसिस पे फॉरवर्ड करता है और जो हमारा Router है वो आईपी के बेसिस पे पैकेट्स को फॉरवर्ड करता है। यानी इनका जो डिसीजन होता है वो आईपी के बेसिस पे होता है Router का, और Switch का MAC address के बेसिस पे होता है, ठीक है। Router maintain the routing table. हाँ दोस्तों, Router क्या करता है, आपका Routing Table मेंटेन करता है। Switch हमारा MAC address table मेंटेन करता है। To take the decision how to forward the packets to the destination. किसी पैकेट को अगर Router के पास कोई पैकेट आता है तो उस पैकेट को वो कैसे फॉरवर्ड करेगा, कहाँ फॉरवर्ड करेगा, किस पाथ से फॉरवर्ड करेगा, it is totally depend on the routing table, ठीक है। Routing Table के बेसिस पे ही Router क्या करता है, डिसीजन लेता है कि मुझे पैकेट को कैसे फॉरवर्ड करना है, ठीक है। आने वाले टाइम में और डिटेल में हम लोग इसके बारे में बात करेंगे, किस तरीके से पैकेट फॉरवर्ड करता है, किस तरह से वो डिसीजन लेता है, ये सारी चीज़ें। It works on network layer. Router जो है Network Layer के ऊपर काम करता है हमारा OSI Model के, ठीक है। तो ध्यान रखना कि Router हमारा Network Layer पे काम करता है और Switch हमारा Data Link Layer पे काम करता है, ठीक है। Data Link Layer मतलब as a layer 2 device, layer 2, और Network Layer मतलब Layer 3। नेक्स्ट जो device है हमारा वो है दोस्तों Firewall. अब Firewall क्या है? अब firewall is a network security device. ध्यान रखना कि जो Firewall होता है हमारा वो एक सिक्योरिटी अप्लायंस है, ठीक है, एक security device है that monitor incoming and outgoing network traffic. Firewall का काम ऐसा ही होता है दोस्तों जैसे एक कंपनी के अंदर एक गार्ड का होता है, ठीक है। एक गार्ड का काम क्या होता है, जब भी एक कंपनी के बाहर, गेट के बाहर एक गार्ड बैठा होता है तो गार्ड क्या करता है कि कौन कंपनी के अंदर आ रहा है और कौन कंपनी के से बाहर जा रहा है, तो वो उस चीज़ के लिए क्या करता है, एक रजिस्टर मेंटेन करता है जिसके अंदर आने वाले और जाने वाले अपनी एंट्रीज रजिस्टर के अंदर करते हैं। सेम लाइक आपका Firewall भी है दोस्तों। तो Firewall भी क्या करता है, आपका नेटवर्क का सिक्योरिटी गार्ड है, जो कि आपके नेटवर्क के अंदर कौन सी traffic आ रही है और कौन सी traffic बाहर जा रही है, इस सारी के सारी traffic को वो क्या करता है, मॉनिटर करता है। मान के चलो एग्जांपल हम इसी गार्ड का, सिक्योरिटी गार्ड का ले लेते हैं। एक बिल्डिंग है, कंपनी है, उसके गेट के बाहर एक सिक्योरिटी गार्ड बैठा हुआ है, ठीक है। एक ऐसा बंदा जो कि कंपनी से बिलोंग नहीं करता, ना तो कोई इसको जानता है, वो अगर कंपनी के अंदर एंटर करने की कोशिश करता है तो उसको क्या करता है, सिक्योरिटी गार्ड उसको वहीं पे मना कर देता है कि भाई एक रूल है, मतलब अगर आप कंपनी के अंदर आना चाहते हो तो आपको एक आइडेंटिटी कार्ड या कुछ आपको दिखाना पड़ेगा जिसके बेसिस पे ये हो जाए कि, कि you are the trustable person, ठीक है। तो ऐसे ही Firewall कि अगर मान के चलो उसके पास कोई आईडी प्रूफ नहीं है तो गार्ड क्या करता है, उसको वहीं पे रोक देता कि भाई आप अंदर नहीं जा सकते। Same thing like with a firewall. Firewall भी आपका क्या करता है, जो भी traffic आपकी बाहर से आ रही है तो उसको वो मॉनिटर कर रहा होता है, देख रहा होता है कि, और हम लोग Firewall के ऊपर रूल्स बना देते हैं कि भाई ये traffic अलाउ होनी चाहिए और ये traffic डिनाई होनी चाहिए। तो सिंपल थिंग, इसको आने वाले टाइम में और अच्छे से डिटेल में डिस्कस करेंगे। बेसिकली Firewall क्या है, एक सिक्योरिटी अप्लायंस है, security device है जो कि आपके traffic को मॉनिटर करता है। कैसी traffic, incoming एंड आउटगोइंग, दो तरह की ही traffic होती है हमारी नेटवर्क में, incoming traffic, outgoing traffic. Outgoing traffic वो traffic होता है जो आपके नेटवर्क से बाहर जा रहा होता है, उसको हम आउटगोइंग traffic बोलते हैं। और incoming traffic वो traffic बोलते हैं जो कि इंटरनेट से आपके नेटवर्क, ऑफिस के नेटवर्क पे आ रही होती है। तो दो तरह के नेटवर्क होते हैं, incoming network and outgoing network, ठीक है। वेदर, अब यहाँ पे ये चीज़ पढ़ लेते हैं इस डेफिनेशन को। A net firewall is a network security device that monitor incoming and outgoing network traffic and devices whether to allow or deny the specific traffic based on the set of security rule. मतलब कुछ रूल के बेसिस पे ये traffic को या तो अलाउ करेगा या डिनाई करेगा, और ये अलाउ और डिनाई किस बेसिस पे करेगा, सेट ऑफ security रूल और you can say set of policies. कुछ पॉलिसीज, कुछ रूल्स हम क्रिएट करते हैं Firewall के ऊपर, जिसके बेसिस पे Firewall क्या करता है, traffic को या तो अलाउ करता है या डिनाई करता है, ठीक है। अब मैं बात कर रहा हूँ कि traffic जो हमारे, सॉरी, जो Firewall है वो उसके कुछ टाइप्स होते हैं, ठीक है। अभी मैं सिर्फ आपको types of firewall बता रहा हूँ। इन Firewall की जब इन Firewall के ऊपर जो packet filtering firewall, stateful firewall, ये क्या उनसे फायरवॉल्स होते हैं, तीन तरह के फायरवॉल्स होते हैं हमारे पास। एक होता है packet filtering firewall, stateful firewall and transparent firewall. और इन तीनों फायरवॉल्स के टाइप्स के बारे में जब हमारा सिक्योरिटी का कंसेप्ट चलेगा तब हम आपको उसमें बताएंगे कि इनके डेफिनेशन, मतलब इनका क्या मतलब है, पैकेट फिल्टरिंग Firewall हम क्यों बोलते हैं किसी Firewall को, स्टेटफुल Firewall का क्या काम होता है, ट्रांसपेरेंट Firewall का का, क्या काम होता है। ये तीनों के तीनों जो टर्म्स हैं ये टाइप्स ऑफ जो फायरवॉल्स हैं ये बेसिकली उसके बिहेवियर यानी वर्क ऑफ बिहेवियर कि किस तरीके से Firewall आपका काम करता है उसके बेसिस पे आपका ये Firewall का नाम दिया गया कि कौन सा Firewall को हम पैकेट फिल्टरिंग Firewall बोलेंगे, ठीक है। तो ये हमारा Firewall के ऊपर था। नेक्स्ट जो है हमारा लास्ट वो है IDS and IPS। IDS का मतलब होता है इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम, ये भी हमारा एक सिक्योरिटी अप्लायंस होता है, ठीक है। ध्यान रखना इसमें, अ, आईडीएस और आईपीएस में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, डिवाइस आपकी सेम है लेकिन इसके बिहेवियर, काम करने के बिहेवियर से ही इसका नाम आईडीएस और आईपीएस पड़ा है, ठीक है। इंट्रूजन डिटेक्शन मतलब कुछ ऐसी सस्पिशियस एक्टिविटी जो आपके नेटवर्क पे आ रही होती है उसको ये मॉनिटर कर रहा होता है, ठीक है। तो आईडीएस का मतलब होता है intrusion detection system has capability to detect the misuse and abuse of the network. मतलब कुछ ऐसे मेलिशियस traffic को ये डिटेक्ट करता है, ध्यान रखना दिस इज अ डिटेक्ट, ठीक है। ये क्या करता है आपको डिटेक्ट करता है, बट उसको आपको लॉग से देगा। मतलब मान के चलो आपके अपने नेटवर्क में आईडीएस लगा रखा है, तो अगर आपके नेटवर्क में कोई ऐसा अटैक होता है या कुछ, अ, कुछ मिसयूज होता हो रहा होता है तो वहाँ पे आपका आईडीएस आपको सिर्फ एक लॉग जनरेट करके दे देता है कि भाई आपके नेटवर्क के ऊपर ये ये अलर्ट आया है, ठीक है। बट उसके ऊपर कोई एक्शन परफॉर्म नहीं करेगा वो आईडीएस, सिर्फ वो डिटेक्ट करेगा और डिटेक्ट करके आपको बता देगा। मतलब आपने ऐसा सिक्योरिटी गार्ड बिठा रखा है जो सिर्फ ये बता रहा है आपको कि भाई ये बंदा मुझे ऐसा लग रहा है, बट आपका वो जो सिक्योरिटी गार्ड है उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं ले रहा है, इसको रोक नहीं रहा है कि आप नहीं आ सकते हो, आप आ चुके हो कंपनी के अंदर, बस उसकी इन्फॉर्मेशन उसने दे दी कि भाई एक बंदा हमारी कंपनी के अंदर ऐसा जो मिसबिहेव करता हुआ दिखा गया है, लेकिन वो अंदर एंटर कर चुका है, बट उस गार्ड ने सिर्फ उसकी इन्फॉर्मेशन दी है। Same thing like with the IDS. IDS आपके नेटवर्क के अंदर कोई ऐसी एक्टिविटी हो रही होती है तो सिर्फ वो आपको डिटेक्ट करके उसकी इन्फॉर्मेशन बता रहा होता है। And but about IPS, it is intrusion prevention system, has capability to detect and prevent. यहाँ पे क्या करेगा वो डिटेक्ट भी करेगा और प्रिवेंट भी करेगा, इसीलिए इसको हम आईपीएस बोलते हैं। ध्यान रखना आईडीएस आपके नेटवर्क के अंदर जो सस्पिशियस एक्टिविटीज़ होती हैं उसको सिर्फ डिटेक्ट करके उसकी लॉग्स आपको बता रहा होता है, लेकिन आईपीएस उसके ऊपर आपका एक्शन भी परफॉर्म कर रहा होता है। सेम वही सिक्योरिटी गार्ड है, उसके ऊपर आप ये पावर है कि भाई वो अगर ऐसा कोई बंदा उसको दिखता है बाहर जो कि एक मतलब ऐसा बंदा है जो कि लग नहीं रहा कि यह कुछ मिसबिहेव सा करने वाला बंदा लग रहा है, तो उसको क्या कर देगा, वो रोक देगा अगर वो आने की कोशिश करेगा तो। लेकिन आईडीएस के केस में क्या कर रहा था, वो आने तो दे रहा था बट उसकी इन्फॉर्मेशन दे रहा था कि भाई ये बंदा हमारी कंपनी के अंदर एंटर हो गया है, इसके ऊपर ध्यान रखना, दैट्स इट। तो this is a IPS and IDS, ठीक है। तो ये हमारे कुछ Network Devices थे आज के ऊपर, आज हमने देखा। आने वाले टाइम में हम लोग और केबल्स के ऊपर बात करेंगे कि नेटवर्क्स में किस तरह के केबल्स वगैरह होती हैं, ठीक है। तो ये हमारा एक छोटा सा वीडियो था। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए, ठीक है। तब अब मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.